दोस्तों अगर आपका e shram card पहले से बना हुआ है तो आप खुद सरकारी स्कीम के लिए ऑनलाइन अप्लाई करना होगा। दोस्तों ये बहुत बड़ी अपडेट निकल कर आई है। जैसा कि दोस्तों ये जो अपडेट आई है ये खुद गवर्नमेंट की तरफ से ये अपडेट आई है। जिन लोगों ने पहले से e shram card बना रखा है सिर्फ इन्हीं लोग ऑनलाइन अप्लाई कर सकता है इस स्कीम के लिए। तो दोस्तों जैसे आप इस स्कीम के लिए ऑनलाइन अप्लाई करोगे, अप्लाई करने के बाद e shram card की बेसिस पर आपको हर महीने आर्थिक सहायता सरकार की तरफ से आपको दिया जाएगा। तो किस तरीके से आपको अप्लाई करना है और क्या ये स्कीम है और कैसे अप्लाई करना है, सब कुछ इस वीडियो में बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप आप लोगों को मैं बताने वाला हूँ, इसलिए आपको वीडियो शुरू से एंड तक देखना होगा। तो आइए दोस्तों देर किस बात की वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहले आप अपने मोबाइल फ़ोन में किसी एक ब्राउज़र को ओपन करना है, सर्च बार में टाइप करना है e shram card, जैसा कि मैंने टाइप किया है। इसके बाद करना है सर्च। सर्च करने के बाद फर्स्ट जो लिंक है e shram card official link है, इस लिंक पर आप क्लिक करना है। इस लिंक पर क्लिक करने के बाद थोड़ा सा नीचे आपको स्लाइड करना है। स्लाइड करने के बाद एक ऑप्शन आप लोग के सामने ओपन होगा, जैसा कि अपडेट। तो अपडेट ऑप्शन पर आप क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके से आप लोगों के सामने इंटरफेस जो है शो होगा। इसके बाद सबसे पहले देखिए यूएन नंबर आपको पूछा जा रहा है। जिन लोगों को यूएन नंबर पता है इन्हें लोग यूएन नंबर से लॉगिन कर सकता है, यानी कि अपडेट कर सकता है। और जिन लोगों को नहीं पता है इन लोग इस तरीके से मतलब ये अपडेट जो है कंप्लीट कर सकता है। इसके लिए देखिए लेफ्ट साइड कॉर्नर में थ्री लाइन है, थ्री लाइन ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद एक ऑप्शन देखिए ऑलरेडी रजिस्टर्ड, तो इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद नीचे देखिए कुछ ऑप्शन जो है शो हो रहा होगा, जैसा कि आप लोग देख सकते हो अपडेट प्रोफाइल यूजिंग आधार, तो इस ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद सबसे पहले तो आधार कार्ड में जो भी रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है सेम मोबाइल नंबर इस बॉक्स पर आपको फिलअप करना है। इसके बाद नीचे देखिए ये जो कैप्चा कोड है इस बॉक्स पर फिलअप करना है। इसके बाद सेंड ओटीपी ऑप्शन पर क्लिक करना है। दोस्तों सेंड ओटीपी ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद उस नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, जैसा कि आप लोग देख सकते हो एंटर ओटीपी। ओटीपी फिलअप करने के बाद नीचे एक ऑप्शन देखिए सबमिट, तो सबमिट बटन पर क्लिक करना है। सबमिट बटन पर क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ आपको आधार नंबर फिलअप करना है। जैसा कि आप लोग देख सकते हो इस बॉक्स पर आधार नंबर जो है फिलअप करना है। इसके बाद नीचे देखिए ऑथेंटिकेट करने के लिए तीन ऑप्शंस देखने को मिल रहा होगा, जैसा कि फर्स्ट जो ऑप्शन है फिंगरप्रिंट, दूसरा जो है आइरिस और तीसरा जो है ओटीपी। तो आपको क्या करना है कि ओटीपी ऑप्शन चूज करना है। इसके बाद नीचे ये जो कैप्चा कोड है इस बॉक्स पर फिलअप करना है। इसके बाद कैप्चर बायोमेट्रिक ऑप्शन पर क्लिक करना है।
इसके बाद दोस्तों आधार कार्ड की तरफ से एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, जैसा कि आप लोग देख सकते हो। नीचे देखिए एंटर ओटीपी, तो इस बॉक्स पर ओटीपी जो है फिलअप कर लेना है। जैसा कि मैं ओटीपी फिलअप किया है। इसके बाद नीचे एक ऑप्शन देखिए वैलिडेट, तो वैलिडेट ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप वैलिडेट ऑप्शन पर क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके से आप लोगों के सामने पेज जो है ओपन होगा। इसके बाद आप बड़े ध्यान से काम करना होगा, अदरवाइज आपकी जो e shram card है ये डिलीट हो सकता है। जैसा कि एक ऑप्शन देखिए, यहाँ देखिए एक बॉक्स है, इस बॉक्स पर आप टिक मार्क नहीं लगाना है, याद रखना है। अगर आप टिक मार्क करोगे और नीचे अपडेट पर क्लिक करोगे तो आपकी जो e shram card है ये परमानेंटली डिलीट हो जाएगा। इसके लिए आपको क्या करना है कि ये चीज़ इग्नोर करना है, इस बॉक्स पर टिक मार्क नहीं करना है, सीधा अपडेट ई के वाई सी ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप अपडेट ई के वाई सी ऑप्शन पर क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद नीचे एक नया ऑप्शन जुड़ चुका है, जैसा कि आप लोग देख सकते हो फाइंड एलिजिबल स्कीम, तो इस पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद देखिए आपको पूछा जाएगा, सबसे पहले तो देखिए एम्प्लॉय स्टेटस आपको पूछा जाएगा। जैसा कि दोस्तों अगर आप एक मजदूर है और आप तो एक मजदूर होना चाहिए, क्योंकि मजदूर के बिना तो ये कार्ड नहीं दिया जाता है। इसलिए आपको क्या करना है कि अनएम्प्लॉयड चूज़ करना है। इसके बाद आपको पूछा जाएगा एज, देखिए बीपीएल यूज़र, अगर बीपीएल यूज़र है तो येस करना है, अदरवाइज आप नो ऑप्शन चूज़ करना है। इसके बाद नीचे आपको पूछा जाएगा family income, family annual income, यानी कि फैमिली के जो सालाना इनकम है कितना है, तो इस पर आपको क्या करना है कि आपको फिलअप कर देना है। जैसा कि मैं एनुअल इनकम जो है फिफ्टी थाउजेंड कर देता हूँ। इसके बाद नीचे आप देख सकते हो कि इज़ माइनॉरिटी, क्या आप माइनॉरिटी है, अगर है तो इस बॉक्स पर नीचे इस बॉक्स पर क्लिक करना है। इसके बाद माइनॉरिटी है तो येस करना है, अदरवाइज नो ऑप्शन चूज़ करना है। चूज़ करने के बाद एक ऑप्शन देखिए नीचे देखिए गेट स्कीम, तो गेट स्कीम ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप गेट स्कीम पर क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद देखिए काफ़ी सारी स्कीम जो है शो होने लगेगा। इनमें से आप कोई भी स्कीम के लिए अप्लाई कर सकते हो। और जैसे आप अप्लाई करोगे, अप्लाई करने के बाद e shram card धारक जितना लोग मतलब स्कीम के लिए अप्लाई करेंगे उन्हीं लोगों को सीधा सीधा बैंक अकाउंट में पैसा जो है ट्रांसफ़र किया जाएगा। वो भी दोस्तों आर्थिक सहायता की रूप में आपका पैसा जो है सेंड किया जाएगा। तो नीचे देखिए काफ़ी सारे मतलब स्कीम जो है आ चुका है, आप यहीं से मतलब देख सकते हो, जैसे कि C B Y E M P S scheme, इसके बाद देखिए C B S P S T C, इसके बाद देखिए N P D F, N P D F यानी कि नेशनल पोस्ट डॉक्टर, इसके बाद आप देख सकते हो D D D R S यानी कि दीनदयाल देखिए डिसेबलेट। इसके बाद अगर आप नीचे स्लाइड करोगे तो ई नाम आप देख सकते हो, ई नाम इसका मतलब है नेशनल एग्रीकल्चर मार्केट। इसके बाद देखिए A double F P D F. तो इस तरह से आप देख सकते हो कि काफ़ी सारी स्कीम जो है आप लोगों के सामने शो होगा। जैसे कि एक स्कीम देखिए P M S Y M यानी कि प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना, इसके लिए भी आप अप्लाई कर सकते हो। और नीचे सबसे बड़ी बात यह है कि केसीसी जो है इसमें ऐड किया गया है। केसीसी का मतलब होता है अगर आप एक किसान हैं तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। जैसा कि किसान केसीसी का मतलब होता है किसान क्रेडिट कार्ड। तो अगर आप क्रेडिट कार्ड के लिए अप्लाई करना चाहते हो तो सीधा आपको क्या करना है, केसीसी ऑप्शन पर क्लिक करना है। लेकिन सबसे पहले देख लेते हैं कि कितना जो स्कीम यहाँ जोड़ चुका है। तो आप नीचे स्लाइड करना है और स्लाइड करने के बाद आप इस तरह से देख सकते हो। तो अगर आप केसीसी के लिए अप्लाई करना चाहते हो तो आपको करना क्या है, देखिए जो जितना स्कीम है यहाँ मतलब दिख रहा है, सारी स्कीम की जो अप्लाई प्रोसेस है सेम है। तो आपको क्या करना है, सीधा केसीसी ऑप्शन पर क्लिक करना है, केसीसी के ऊपर क्लिक करना है। इसके बाद नेक्स्ट इंटरफेस कुछ इस तरीके से आप लोगों के सामने ओपन होगा। जैसा कि सबसे पहले देखिए किसान क्रेडिट कार्ड और इसके बाद देखिए क्रेडिट कार्ड, इसके बाद देखिए किसान, इसके बाद नीचे एक ऑप्शन देखिए चेक एलिजिबिलिटी और नीचे देखिए डिटेल्स, बेनिफिट, एलिजिबिलिटी और अप्लाई। तो जैसे आप लेफ्ट साइड स्वाइप करोगे तो अप्लाई प्रोसेस आप देख सकते हो। इसके बाद थोड़ा सा आ, फिर से स्वाइप करोगे तो आप देखिए डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड, क्या क्या डॉक्यूमेंट होना चाहिए आपके पास। इसके बाद देखिए फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन, तो इस तरह से। तो सबसे पहले तो देखते हैं डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड क्या क्या डॉक्यूमेंट चाहिए होता है। जैसा कि number one application form, number two देखिए passport साइज फोटोग्राफ और नंबर थ्री आईडी प्रूफ, इसके बाद देखिए ड्राइविंग लाइसेंस या आधार कार्ड या वोटर आइडेंटिटी कार्ड या passport. इसके बाद देखिए एड्रेस प्रूफ जैसा कि ड्राइविंग लाइसेंस, आधार कार्ड। इसके बाद देखिए प्रूफ ऑफ देखिए लैंड होल्डिंग तो डूली देखिए सर्टिफाइड बाय रेवेन्यू ऑथोराइज। इसके बाद नीचे अगर थोड़ा सा स्लाइड करोगे तो स्लाइड करने के बाद एक ऑप्शन देखिए कि cropping pattern, crop growth with देखिए एस आर। इसके बाद नीचे आप देख सकते हो security document for loan limit above देखिए वन लाख सिक्सटी थाउजेंड तक आपको दिया जाएगा और नीचे आप देख सकते हो। और उसके बाद देखिए देखिए any others document as a per section, तो इसके लिए आप अप्लाई कर सकते हो। अप्लाई अगर करना चाहते हो तो जैसा कि आप सारी चीज़ देखिए अप्लाई प्रोसेस, तो अप्लाई प्रोसेस पर क्लिक करना है। जैसे आप अप्लाई प्रोसेस पर क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद दोनों अवेलेबल है, जैसा कि ऑनलाइन अप्लाई और ऑफलाइन। तो ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए देखिए सबसे पहले number one visit the website of the bank you wish apply for the Kisan credit card scheme, यानी कि देखिए विजिट आपको करना होगा वेबसाइट। इसके बाद नीचे आप देख सकते हो number two from the list of option choose the Kisan credit card. इसके बाद देखिए three clicking on the option of apply website will redirect you to the application page. इसके बाद देखिए fill the form with the required details and click on submit. इसके बाद देखिए on doing so an application reference number will be sent. If you are eligible the bank will get. इसके बाद देखिए नीचे और आप देख सकते हो गेट देखिए back to you for the future process within three four working days, यानी कि तीन से चार दिन जो आ, बिना हॉलीडे की जो दिन होता है ना बैंक, उसके बाद बैंक की तरफ से आपको एक एसएमएस किया जाएगा कि आपकी जो कार्ड है ये अप्रूव हो चुका है। तो इसके लिए तो देखिए ऑनलाइन आप अप्लाई कर सकते हो। तो ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए आपको क्या करना है कि सबसे पहले तो देखिए कि आपको सर्च करना है गूगल जाके किसान क्रेडिट कार्ड अप्लाई। जैसे आप सर्च करते हो, जैसे कि देखिए Kisan credit card K C C card apply, card online apply. तो जैसे आप क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद देखिए आप बैंक के द्वारा कर सकते हो apply for Kisan credit card online in India. देखिए क्रॉप लोन। इसके बाद आप नीचे और देख सकते हो, जैसे कि आप देखिए ministry of agriculture and farmer welfare Kisan credit card. इसके बाद आप और देख सकते हो। तो इस तरह से आप यूनियन बैंक की तरफ से भी आप कर सकते हो। और ये भी जो करना की करने की जो प्रोसेस है ये ऑनलाइन प्रोसेस है। नीचे आप वीडियो वगैरह देख सकते हो कि किस तरीके से अप्लाई किया जाता है। तो इस तरीके से आपको क्या करना है कि स्कीम के लिए अप्लाई करना है। जैसे आप स्कीम के लिए अप्लाई करोगे तभी तो गवर्नमेंट को पता चलेगा कि हाँ आप एक मजदूर हैं और इसलिए ये स्कीम के लिए अप्लाई किया है। तो जब आप पैसा की ज़रूरत होगी तो आप खुद ही मतलब क्रेडिट कार्ड से मतलब बैंक से पैसा जो है आ, उठा सकते हो। अगर बाकी स्कीम के लिए अप्लाई करोगे तो आपके बैंक अकाउंट में सीधा सीधा गवर्नमेंट के द्वारा ट्रांसफ़र किया जाएगा आर्थिक सहायता के लिए। तो वीडियो आज के लिए इतना ही है।